असलाम अलेकूम महिए अभजर खान आज मैं मेरीव करूंगा इस चाल का यह है सेमल की चाल यह सेमल की चाल है यह बहुत ही जवर्दस्त होती है यह कैसा पेड़ दिखता है यह बाजू में लगाए पेड़ लेकिन लेकिन जो इसके पत्ते होते हैं यह अभी दिखाई नहीं को चौन है तो मैं फोटो साइड में लगा दूगा और है जो लोग गाहूं से हैं थोड़ा कसमे से दूर रहते हैं उनके गाहूं में खेतों के किनारे सरकों किनारे पेड़ मिल जाता है बहुत अच्छा है फिरी की दवाह है यह काम करती है आदमियों के लिए बता दूंप हे और औरतों के लिए भी बताऊंगा तो यह आदमियों को इरेक्षन जिनको प्राब्लम होती इरेक्टाइल डिस्पक्षन उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है और जिनको टाइमिंग का इस हुए टाइमिंग अच्छी नहीं रहती तो उनके लिए बहुत ही जबरदस्त है इस को इस्तिमाल कर सकते हैं कैसे इस्तिमाल करता है यह मैं आपको बताता हूँ पहले बता देता हूँ कि आउड़तों के लिए यह काम्याब है क्योंकि यह औरतों को जो पीरियड जिले होके आता है मनलब अनिम्मित मासिक धर्म इर्यूगलर पीरियड उसमें बहुत ही अच्छा काम करता है तो आप इसे यूच के देख सकते हैं यह गर्भासे की सुजन भी दूर करता है तो इसे इस्तेमाल करना तो बनता है क्योंकि यह फिरी की दवाए आप कितना भी इलाज कर चुके हो लेकि इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपको अच्छा बैनिफिट आप इसकी छाल का थोड़ा टुकड़ा लेके मतलब 10 ग्राम के आसपास एक ग्लास पानी में उबाले और फिर वो जब आधा पानी बचे तो इसको छान लें फिर इसमें सहेद या फिर मिसरी मिलाके घोल लें और फिर इसको ठंधा करके पी लें और इसको पीना है सुबा सा रुदाइब और रात को खाने के बाद आप इसको इस्तेमाल करें आपको। 12 मिलता है 15-20 दिन इसको तो चाहिजकर सकते हैं तोЫ मेरे ऀसाब से मुझसे प्रसनली बात करना है तो यह मेरा वाटसप नंबर है इस पे आप कॉल बुक कर सकते हैं जिसकी फीस भी पड़ती है और आप किसी भी प्राब्लम के इलाज के बारे में बात कर सकते हैं तो फिर मिलते एक लिए वीडियो में तब तक के लिए इस्टेफिट टेक क्यार हुआ झाल को बात का सकते हैं?